आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन बोला है what is the shape formed by x square minus eight. ठीक है, अब मैं y को ले लेता हूँ अगर एक्स स्क्वायर माइनस एट, तो मुझे बेसिकली ये शेप फाइंड आउट करनी है। तो यहाँ से अगर मैं इसको प्लॉट करके देखना चाहूँ, ये हमारे पास कैसा दिखेगा, this will be something like, अगर मैं x को डालूँ कुछ ऐसा ताकि ये हमारे पास क्या हो जाए, y हो जाए ज़ीरो। तो ये हमारे पास कहाँ पे होगा, जब मैं x को क्या ले लेता हूँ टू रूट टू, ठीक है, टू रूट टू का स्क्वायर इज एट, तो x को अगर मैंने टू रूट टू लिया तो हमारे पास ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, सिमिलरली x को माइनस टू रूट टू लिया तब भी ये ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, एंड हमारे पास यहाँ पे x ज़ीरो कब होगा, जब हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाए y की कुछ ऐसी वैल्यू ताकि x हमारे पास ज़ीरो हो जाए, मतलब कि x को अगर मैं ज़ीरो डालूंगा तो y मेरे पास माइनस एट, तो y को अगर मैं माइनस एट ले लूँ, हमारे पास y को मैं ले लेता हूँ माइनस एट, मेरे पास टू रूट टू हो गया, ये माइनस टू रूट टू। ठीक है, तो बेसिकली हमारे पास यहाँ पे हमारा y की वैल्यू क्या आ रही है ज़ीरो। ठीक है, और यहाँ पे अगर मैं टू रूट टू ले लूँ x को, यहाँ पे x की वैल्यू और ये ज़ीरो, यहाँ पे y की वैल्यू और ये ज़ीरो, ये पॉइंट्स बेसिकली हमारे पास ये कुछ पॉइंट्स आ गए जहाँ से हमारा एक कर्व पास होना चाहिए। अब हमारे पास यहाँ देख सकते हैं कि हमारे पास दो हमारे जो है वेरिएबल्स एग्जिस्ट हैं, y and x। अब y की हाईएस्ट पावर हमारे पास क्या है वन, एंड x की हाईएस्ट पावर क्या है टू, मतलब कि यहाँ पे डिस्पैरिटी है इन हाईएस्ट पावर। तो एक की पावर वन है, दूसरे की पावर टू है, मतलब कि यहाँ पे हमारे पास क्या बनेगा पैराबोला, एंड उसकी एक्सिस क्या होगी अबाउट वाई एक्सिस। तो बेसिकली हमारे पास ये कर्व जो होगा ये ऐसा सा जा रहा होगा, it will be something like this. तो हमारे पास ये शेप क्या बनेगी, shape will be a parabola, parabola shape बनेगी of x square minus eight.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।